नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 39 इयर्स प्लस 4 मंथ की है। जिसको palmistry में रियल में interest है, ये video पूरा देखना। ये एक अलग ही तरह का पाम है। मुझे भी इस पाम को समझने के लिए इनसे सवाल जवाब करने पड़े थे, क्योंकि एक आध जगह पर मैं भी पजल था और उसका जवाब मिल गया। तो मैं वो सारी चीज़ें, और इनको भी खुद की जीवन रेखा के बारे में भी इनको बहुत सारे डाउट है, उन सारी वस्तुओं को हम क्लियर करेंगे। बहुत कुछ है इस पाम में समझने के लिए, जिसको रियल में palmistry में interest है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में धनुषाकार या सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में बहुत जो भी अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पूरा स्क्वेरिश पाम है। ऐसे लोग बहुत मेहनती होते हैं। हाँ, इनका एक माइनस पॉइंट होता है, अगर बैठे-बैठे काम भी है तो उसे भी मेहनत से करेंगे। दुकान है अगर आपकी, 10 का स्टाफ है आपके पास, फिर भी आप खड़े होकर मजदूरी करोगे। दूसरा, 2 दिन अगर पैसा न देखे जीवन में तो इनको ऐसा लगता है जीवन पूरा हो गया। ये एक सबसे बड़ा माइनस पॉइंट होता है इनका। जैसे जोर से बरसात आ गई आपके शहर में और सारी मार्केट बंद है, जबरदस्ती घर में रहना पड़ा, जैसे लॉकडाउन हुआ, ये एक नई वस्तु देखने मिली थी। तो ऐसे समय अगर दुकानदारी बंद है और व्यापार नहीं हो रहा है टेक्निकल कारणों से, तो भी इनको टेंस आ जाएगा। तो ये चौड़े पाम का ये सबसे बड़ा एडवांटेज। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और अंगूठा मांसल है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। उंगलियां, जब ये फर्स्ट उंगली बैंड होती है तो व्यक्ति में अच्छी खासी धार्मिक भावना होती है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। और इस तरह के टॉप अगर आपको मिले फैलेंज उंगलियों के, तो आंख मूंद के कह दीजिए कि ऐसे लोग पॉलिटिकल interest वाले लोग होते हैं, यानी इलेक्शन लड़ना या जीतना या उस तरह से एक्टिव पॉलिटिक्स नहीं, इनका interest भरपूर रहता। कोई ना कोई जैसे होश संभालते किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी के फॉलोवर होते हैं। और जब इलेक्शन के समय तो इनकी डिस्कस करना बहुत अच्छा लगता है ऐसे लोगों को। और ऐसे कई लोग मिलेंगे आपको भारत के अंदर, क्योंकि सालों का हमारा लोकतंत्र का इतिहास है, तो कई लोगों के हाथों में इस तरह के फैलेंज मिलेंगे आपको।
सूर्य की उंगली बड़ी है तो ये ऐसे लोग हिम्मती स्वभाव के होते हैं। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी है तो बहुत आसानी से लेते हैं। छोटी उंगली पर जाने के पहले मुझे यहाँ पर तिल नजर आ रहा है। ये तिल व्यक्ति को पांच अगर व्यक्ति आते हैं तो उसमें चार लोगों में पति पत्नी के बीच में दो साल गंभीर झगड़ा होता है और एक आध कपल ऐसा आता है जिनके जीवन में इस तिल में दो साल पति पत्नी को दूर रहना पड़ता है। यानी पति एक शहर में, पत्नी कोई और शहर में, ठीक है बीच में आना जाना होता है, पर वो दो साल का पीरियड अलग रहना पड़ता है। और तीसरा केस ऐसा होता है, हमें ये पता नहीं ये तिल कब है, तो कोई कॉलेज पीरियड में या जवानी के दिन में प्रेम प्रसंग हुआ हो और ये तिल में वो टूट भी जाता है तिल के कारण, और अति पेन देता है। ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। ये व्यक्ति मनी मैनेजमेंट का कमज़ोर नहीं होंगे क्योंकि अच्छा खासा मनी ट्रायंगल इनके हाथ में है। अब इनके इंक लगे हुए फोटोग्राफ पर चलते हैं। बुध पर्वत पर बहुत सारी खड़ी लाइनें, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति को सुंदरता भी देती है, प्लस बिजनेस माइंडेड भी देती है, वाणी मीठी होती है इनकी शहद की तरह। तो ये सारा एडवांटेज व्यक्ति को मिलता है इन लाइनों के द्वारा। यहाँ पर यश साइन भी है इनके जीवन में, तो जीवन में यश भी प्राप्त होते रहेगा, यानी फेम प्राप्त होते रहेगा। एक यहाँ पर मुझे स्क्वायर साइन नज़र आ रही है। ये इतनी बड़ी स्क्वायर साइन में व्यक्ति इंटरनेशनल लेवल का काम करता है, या तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी काम कर सकता है, या तो इनके द्वारा या इनके संतानों के द्वारा ये स्क्वायर साइन की बेनिफिट इनको मिलेगी और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह ये लोग जीवन यापन करते हैं। बहुत बार हमें उसका फल नहीं मिलता और हमारे संतान सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गए, पर कहीं ना कहीं परिवार में ये स्क्वायर की वजह से कोई किसी समय पर ये काम होता ही है इंटरनेशनल लेवल का।
अब इनकी साइनों को देखते हैं, उसके पहले इनके हाथ में सन लाइन भी है, तो ऐसे लोगों को कंफर्टेबल इनकम जीवन में आती है। इससे ज़्यादा सन लाइन ज़्यादा नहीं देती, किताबों में ज़्यादा देती है। रियल जीवन में बहुत ज़्यादा बेनिफिट सन लाइन से नहीं होता। कंफर्टेबल इनकम और थोड़ा सा यश देती है। ये देखिए कितनी सुंदर साइन यहाँ पर बनी हुई है, एक यहाँ पर बनी हुई है और यहाँ पर दो से तीन है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर भी है, एक यहाँ पर भी है और एक यहाँ पर भी है। तो इतनी सारी साइनें इनके हाथ में दिख रही है और ये स्क्वायर मेरे हिसाब से ये कंप्लीट है। और ये फार्मास्यूटिकल वाले हैं तो हो सकता है इनके काम में भी इनको मल्टी सिटी का काम करने मिले। अब छोटी-छोटी यहाँ पर भी है। तो इतनी सारी साइन है तो जीवन तो समृद्धि वाला रहेगा इनका। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता है पता ही नहीं होता। और एक दो लाइनें सूर्य पर्वत की ओर भी देख रही है तो या तो विदेश से धन प्राप्ति या सेवा वाला कार्य, किसी और का प्रोडक्ट बेचना, जैसे एजेंसी लाइन है, या किसी को सेवा देना, या अगर आपकी फैक्ट्री है तो किसी का जॉब वर्क करना, ये इस तरह के इनकम की ओर इशारा करता है। और विदेश से धन लाभ, ये तीन में से कोई ना कोई एक वस्तु व्यक्ति के जीवन में होती है। और बहुत सारी लाइनें हैं तो बुढ़ापे तक इनकम जीवन में आती रहेगी। जुपिटर माउंट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, यानी पारिवारिक सांसारिक सुख में कोई प्रॉब्लम नहीं, पर बहुत ज़्यादा उभार नहीं है, मध्यम टाइप का है, तो ख़राब तो नहीं कहूँगा मैं इसे। और ये देखिए, ये जब लाइनें होती है तो ये कंटिन्यू प्रोग्रेस तो देती है, पर बुरा भी समय आए तो व्यक्ति को टिकाए रखती है, नाम खराब नहीं होने देती। समय तो बुरा आता है, वो बुरा होता ही है, पर टिका के रखती है।
और यहाँ पर बहुत सारी लाइन है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन। ये व्यक्ति को जब लाइनें होती है तो मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट होते हैं। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है, प्लस सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण ऐसे लोगों को मिलते हैं। अब इनके मंगल को देखें तो मंगल मध्यम टाइप का, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा अच्छा है, ये मध्यम तरह का है और इस पर एक स्टार भी है और इंडिविजुअल स्टार है, यानी मंगल रेखा पर नहीं है, इंडिविजुअल स्टार है। ये देखिए, ये इन्होंने ही जानकारी दी थी कि मेरे यहाँ पर स्टार है। ये एक लाइन गई, एक लाइन यहाँ से आई और एक लाइन ये गई। और ये मेरे हिसाब से, मेरे ज्ञान के अनुसार ये इंडिविजुअल स्टार है। ये एकर्स में जमीन का फायदा देता है। मंगल रेखा पर हो तो हमें शारीरिक एनर्जी देता है, क्योंकि स्टार का मतलब होता है एम्पलीफाई करना, और इंडिविजुअल हो तो हमें वो एकर्स में जमीनों का फायदा देता है। भारी मंगल अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। और ये लाइन अगर होगी, जो थोड़ा सा आभास हो रहा है, ये आप चेक कर लेना, तो भाई की ओर से, पिता की ओर से या जीजा की ओर से कभी ना कभी आर्थिक कष्ट का सामना करना पड़ता है, या रेवेन्यू डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर होते हैं उनके द्वारा हमारे जीवन में ट्रबल आती है। चंद्र पर्वत पर कोई साइन इतनी स्पष्टता से नहीं दिख रही है, पर चंद्र पर्वत अच्छा है तो ये एडवांटेज है। और इनकी जीवन रेखा भी चंद्र पर्वत पर जाती है, तो ऐसे लोग अगर अपने जन्मस्थल से दूर काम करते हैं तो ज़्यादा बेनिफिट इनको प्राप्त होती है, क्योंकि इनकी जीवन रेखा पूरी घुमाव देखिए, यहाँ से पूरी घुमाव लेकर चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। तो ये एक, मुझे पता नहीं ये नेटिव जगह पर ही काम कर रहे हैं या जन्मस्थल से दूर काम कर रहे हैं, मुझे आइडिया नहीं है, पर जन्मस्थल से दूर करे तो ज़्यादा बेनिफिट व्यक्ति को प्राप्त होती है। और चंद्र पर्वत अच्छा है तो विदेश का लाभ मिलेगा ही किसी न किसी रूप में, चाहे संतानों के द्वारा या खुद के द्वारा। पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है और बहुत अच्छे परचेसर होते हैं। और यहाँ पर देखिए क्लियर कट एक बुध रेखा अच्छी खासी जा रही है और एक मनी ट्रायंगल भी बन रहा है।
तो बुढ़ापे तक इतनी संपत्ति तो जमा कर लेंगे कि बुढ़ापा शांति से गुजरे। शुक्र पर्वत में कोई कमी नहीं है, चाहिए वैसा शुक्र पर्वत है, बहुत ज़्यादा उभार भी नहीं और बहुत ज़्यादा दबा हुआ भी नहीं। हाँ, स्पेस ज़्यादा मिला हुआ है, तो कपड़े अच्छे पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण इनमें पाए जाते हैं। अब आपको मैं एक सवाल पूछता हूँ, ये सिमियन लाइन है कि ये heart line है? आपको लगता होगा ये heart line है क्योंकि यहाँ पर आपको माइंड लाइन भी दिख रही है, पर ये सिमियन लाइन है। उसका कारण है, जब भी आपकी ये इनकी 28 में शादी हुई, ये रेखा जब माइंड लाइन को टच नहीं करती तब तक हमारे जीवन में ना रिलेशन आता है या शादी होती है। तो ये अगर माइंड लाइन है तो ये सिमियन लाइन है, सिंपल सी थियरी है। अब ये सिमियन लाइन का मतलब क्या? ऐसे लोग, सबसे बड़ा जो फर्क होता है सिमियन लाइन वालों का, सिंपल दो भाषा यानी सिंपल भाषा में, गुरु की ओर से निकल रही है तो बहुत पॉजिटिव माइंड वाले होते हैं, बहुत पॉजिटिव। मध्य से निकले तो थोड़े से पॉजिटिव, थोड़े से नेगेटिव, और यहाँ से अगर सिमियन लाइन निकले तो ये कंप्लीट नेगेटिव सोच वाले रहते हैं। अब सिमियन लाइन वालों का सबसे बड़ा एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों बताता हूँ। ये लोग जो कार्य होता है, वर्क होता है, उसको देवता समझते हैं। इनको चार चार दिन अगर जगह भी लो, जिद्द से काम करेंगे, कंप्लीट नहीं होता तब तक ये सोएंगे नहीं, यानी इतने जिद्दी होते काम के प्रति। अब ये एक खासियत है। तो सामने माइनस पॉइंट ये रहता है कि परिवार वाले इनको समझ नहीं पाते, क्योंकि ये परिवार में उतनी एनर्जी नहीं लगाते, ये काम को ज़्यादा महत्व देते हैं, ये काम यानी वर्क को, पर और ये परिवार को नहीं समझ पाते, ये एक बड़ा माइनस पॉइंट होता है। पर जुपिटर माउंट जिसका अच्छा होता है तो धीरे धीरे गाड़ी पटरी पर आ जाती है, एक दूसरे परिवार के लोग स्वीकार कर लेते ये बंदा ऐसा ही है, और ये लोग भी अपने मन में स्वीकार कर लेते कि मेरा परिवार मुझे समझता नहीं, और दोनों की गाड़ियाँ परिवार सुख रूप से चलते रहता है। पर माइनस पॉइंट तो है ये, ये लोग वर्क में बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, जिद्दी होते काम के प्रति। अब ये तो हो गई सिमियन लाइन, पर सिमियन लाइन में भी जब इस तरह से कोई आता है तो झंझटों भरा प्रेशर वाला जीवन तो रहेगा। अब इतना स्पष्ट फोटो नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में जाऊं।
अब ये तो हो गई, पर इनके साथ माइंड लाइन भी है। इनको लगा कि ये जीवन रेखा है और ये इस तरह से यव बन रहा है, ये यव नहीं बन रहा है। ये एक माइंड लाइन ऐसे चली और यहाँ रुकी, एक माइंड लाइन ऐसे भी आई। तो मैंने पहले इनको सवाल किया, क्या आप पहले सिख चिल्ली टाइप से सोचते थे और अति धार्मिक थे? यानी सिख चिल्ली टाइप का सोचना मीन्स क्या? चार अंडे खरीद के लाऊंगा, उससे चार मुर्गियाँ होगी, उससे और दस दस अंडे मिलेंगे तो चालीस अंडे हो जाएंगे, चालीस मुर्गियाँ हो जाएगी, उस चालीस मुर्गी से चार सौ अंडे निकलेंगे, और इस तरह से सिख चिल्ली ख्यालों वाले। तो ये हंसने भी लगे और एक्सेप्ट भी किया। फिर मैंने कहा बहुत अति धार्मिक थे एक सर्टन एज तक, तो इन्होंने वो भी एक्सेप्ट किया और उसके बाद थोड़ा सा बैलेंस हुआ आपका धार्मिकता, तो यस हुई इनकी धार्मिकता। तो ये देखिए यहाँ पर कश्मकश चली होगी, बत्तीस के आसपास के पीरियड में इनकी कश्मकश चली होगी धार्मिकता और नॉर्मल लाइफ में, और यहाँ से ये नॉर्मल होना चालू हुए होंगे। ये अपना खेल कर रही है अलग। अब डबलmindline है तो ये भी एक एडवांटेज है, यानी simian line plus mind line. तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं, एक साथ पांच पांच काम कर सकते हैं, तो ये भी एक एडवांटेज होता है। और हमारे फॉर्चून में भी राइज होता है, क्योंकि आप जब एक्स्ट्रा माइंड से ताकत रखते हो तो नेचुरल है, आम इंसान से ज़्यादा आपको भगवान ने एडवांटेज दिया, तो उसका एडवांटेज कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से सामने आता ही है। ये सबसे बड़ा फल होता है। तो डबलmindline भी गिन सकते हैं इसको। मल्टी टैलेंटेड होते हैं ऐसे लोग, मल्टी टैलेंटेड। अब इनका प्रश्न का जवाब दूं तो ये तो हो गई माइंड लाइन, यहाँ आके रुक गई, और ये है ऑफशूट आपके हाथ में। इसका भी मैं एक जीवन रेखा पर आऊँगा तब बताऊंगा। और ये माइंड लाइन और ये सिमियन लाइन। अब इनका प्रश्न का जवाब इनको मिल गया। मेरे लिए भी ये जब पाम आया तो मैं भी बहुत कुछ इसमें समझने की कोशिश कर रहा था, पर फिर सवालों के जवाब किए, यानी सवाल किए तो सामने स्थितियां क्लियर हुई। अब ये बहुत बारीक लाइन थी तो मैंने पहले ही शादी की रेखा बना दी जीवन रेखा पर। तो ये अट्ठाईस में इनके शादी हुई। उसके बाद थर्टी टू में एक राहु रेखा आई, उसके बाद थर्टी थ्री में भी एक राहु रेखा है, उसके बाद थर्टी सिक्स में एक छोटी सी राहु रेखा आई, उसके बाद थर्टी सेवन एंड हाफ के आसपास एक राहु रेखा है और ये एक बहुत बारीक लाइन यहाँ पर जा रही है, ये वाली, और ये वर्तमान पीरियड में राहु रेखा है थर्टी नाइन के आसपास। फिर फोर्टी वन एंड हाफ के आसपास ये राहु रेखा है, फिर फोर्टी थ्री के आसपास है राहु रेखा, और फोर्टी फोर यानी तीन साल में ये तीन राहु रेखा है। उसके बाद फोर्टी नाइन में एक राहु रेखा है, एक फिफ्टी थ्री में राहु रेखा है, एक छोटी सी फिफ्टी सिक्स में राहु रेखा है, और छोटी छोटी एक दो राहु रेखा है, पर मैंने इसकी एजिंग करना योग्य नहीं समझा, बहुत छोटी राहु रेखा है। फिर सिक्सटी एट में ये ऑफशूट है, ये बहुत बड़ा ऑफशूट है, और एक सेवेंटी में भी ऑफशूट है और नियर एंड डियरर की डेथ है। तो इस तरह से इनका जीवन है। अब इनकी धन रेखा को समझने की कोशिश करते हैं। ये यहाँ पर देखिए थोड़ी सी लाइन डिस्टर्ब थी इस पीरियड में, तो इनका एक्सपेंस ज़्यादा रहा होगा। थ्रेड तो था तो कमाई तो होती है, पर एक्सपेंस भी सामने ज़्यादा लगता है जब इस तरह की कंडीशन होती है। और मल्टीपल इनकम के तो शुरुआत से ही इनके हाथ में है। यहाँ पर भी ये लाइन चलकर स्टॉप हो रही है, यानी ये जो कार्य कर रहे होंगे ये आगे चलकर यहाँ स्टॉप हो जाएगा। एज जो तीस के आसपास काम चालू किया होगा वो लगभग फोर्टी फोर्टी वन में स्टॉप कर लोगे। अभी इनके दो कमाई के साधन दिख रहे हैं, एक ये लाइन और एक ये शुरुआत से चल रही है यही। अब एक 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 करके हम समझने की कोशिश करते हैं। पहले इस लाइन को लेते हैं। ये लाइन यहाँ से लगभग थर्टी एट से ग्रोथ देनी चालू करेगी और यहाँ थोड़ी सी कमज़ोर बनेगी। ये कट भी लगेगा इस पर बड़ा, ये कट लगेगा इनको फोर्टी थ्री या फोर्टी फोर के आसपास, और से लेकर ये चार साल ये लाइन में थोड़ी सी कम ग्रोथ होगी, उसके बाद फिर ग्रोथ मिलनी चालू। तो ये अप टू सिक्सटी तक ये लाइन चलेगी। फिर जो सेकंड लाइन है वो यहाँ पर थोड़ी सी एक्सपेंसिव दिख रही है अप टू थर्टी नाइन तक। थर्टी नाइन से ये ग्रोथ अच्छी देगी, पर इस पर भी एक कट आ रहा है, ये अच्छा खासा आर्थिक नुकसान देगी इनको। और ये पीरियड होगा लगभग फोर्टी वन का इस स्ट्रेट लाइन पर, और ये चलेगी। और ये यहाँ पर भी कमज़ोर पड़ रही है, यानी एक्सपेंस लेवल बढ़ जाएगा। ये पीरियड होगा इनका इस लाइन पर फोर्टी फोर से लेकर फोर्टी नाइन तक, और फिर फोर्टी नाइन से वापस ग्रोथ देना चालू अप टू एंड तक, और साइड साइड में दूसरी भी लाइन है। एक और व्यवसाय इनका शुरू होगा, वो यहाँ से लगभग फोर्टी सेवन, फोर्टी एट से, और ये अप टू एंड तक चलेगा, और, और पैरेलल लाइन है और है। तो बुढ़ापे तक कोई ज़्यादा टेंस लेने वाला हाथ नहीं है, ठीक है, हर इंसान के थोड़ी सी कमजोरियाँ आती है, जैसे दो चार साल इनको बीच में थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा। प्रॉब्लम तो नहीं कह सकते, जब ये स्टेज निकाल चुके हैं तो यहाँ पर ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं था, वैसी चीज़ें यहाँ पर भी होगी। और ये जो कट है ये इनको आर्थिक नुकसान 41 और 43 में देते हुए लग रहा है, ये थोड़ा बड़ा नुकसान जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ी सी रिस्क अपने आप को कम करे, पर कितना भी कहो जो लिखा होता है वो होता ही है, किसी न किसी रूप से पैसे हमारे जाते हैं, पर एंड तक बुढ़ापे तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मल्टीपल इनकम के सोर्स ऑलवेज क्रिएट रहेंगे। अब देखिए इनका एक और फोटोग्राफ है, ये यहाँ पर, ये देखिए यहाँ से ये लाइन कमजोरी थी, अप टू 29 से लेकर 37, 37 के आसपास तक। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्न के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।